कौन बनेगा वर्ल्ड कप का चैंपियन? नमस्कार, मैं हूँ शशि प्रिया, ये है हमारा खास कार्यक्रम। इस कार्यक्रम में तमाम उन दिग्गजों की भी बातें होती हैं जो वर्ल्ड कप में महत्वपूर्ण भूमिका निभा चुके हैं। इसी कड़ी में आज हम दो ऐसे दिग्गजों की बात करेंगे जिन्होंने पूर्व में वर्ल्ड कप में बहुत ही बेहतरीन भूमिका निभाई है और वर्ल्ड कप लाया है, खास करके इंडिया को लेकर। तो हम आपको बता दें कि इंडिया में उन्नीस सौ तिरासी में जो वर्ल्ड कप आया था वो लाने वाले थे कपिल देव, और कपिल देव एक बहुत ही महान खिलाड़ी हैं और उनको देखकर कई खिलाड़ी आज भी उत्साह से लवरेज हो जाते हैं और वही ऊर्जा प्राप्त करते हैं जो खेल के लिए बहुत जरूरी है। और दूसरा जो नाम है वो है युवराज। yuvraj singh ने 2011 में वर्ल्ड कप जीता था और उसके बाद team india उस शिखर तक पहुंच पाई थी जिसकी उम्मीद और सपने देखे जा रहे थे उन खिलाड़ियों के द्वारा जो उस टीम में संभावित थे। और इस तरीके से लगातार वर्ल्ड कप को लेकर सभी खिलाड़ी जो खेलते हैं मैदान पर वो चाहते हैं कि वो एक बार जरूर वर्ल्ड कप में खेलें। और अब जबकि संन्यास ले लिया है युवराज ने, तो अब युवराज के बारे में कई तरीके की बातें आ रही हैं। वर्ल्ड कप के चैंपियन में आज हम इन्हीं दो खिलाड़ियों की बात करने वाले हैं जो कि हैं बहुत महत्वपूर्ण। तो जान लीजिए कि सबसे पहले कपिल देव ने क्या कुछ कहा है युवराज को लेकर, क्योंकि युवराज ने संन्यास ले लिया है और उन्हें बेहतर विदाई दी जा सकती थी, जैसा कि हमने अपने कार्यक्रम में भी बोला, और इस बार ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी हैं, वो इस पर प्रकाश डालेंगे, हमें बताएंगे। अमन जी, बहुत बहुत स्वागत है इस कार्यक्रम में। वर्ल्ड कप को लेकर कपिल देव का जो बयान आया है कि अगर वो एक दिवसीय श्रृंखला की शुरुआत करते हैं तो महान बल्लेबाज और क्रिकेटर yuvraj singh को जरूर उसमें मौका देंगे, इसको आप किस तरीके से देखते हैं?
जी। जी। देखिए, बिल्कुल अ, युवराज का जाना हर एक को कहीं न कहीं अ, ब- झकझोर ज़रूर रहा है।
हम्म।
सब लोग यही चाहते थे कि वो और क्रिकेट खेलते, लेकिन देखिए अब वो फिलहाल अ, फिलहाल अब संन्यास ले चुके हैं। और लेकिन उनकी क्रिकेट की काबिलियत को देखते हुए कपिल देव ने इतने बड़े महान कप्तान हैं, वो team india के लिए इतना क्रिकेट खेले हैं, टेस्ट और ओडीआई में तमाम तरह से उनके रिकॉर्ड्स हैं और अब <coughs> अभी तक भी बहुत सारे रिकॉर्ड ऐसे हैं जो टूट नहीं पाए।
हम्म। जी।
चाहे अ, ब- उनकी एक एक अलग तरह की गेंदबाजी कौशल था, एक अलग तरह की उनकी बैटिंग हुआ करती थी। 83 की मुझे ब- अगर मैं जितना पढ़ा है उनके बारे में, मुझे वो अगर शेयर करने का मौका मिला तो मैं ज़रूर बताना चाहूँगा शशि, क्योंकि 83 तक शायद कोई team india को सीरियसली लेता भी नहीं था, कोई अ, शायद बात भी नहीं करता था team india के लिए कि क्या ये टीम अ, ब- ब- मुकाबला जीत भी सकती है, एक आध मुकाबला जीत भी सकती है, इस तरह की बातें होती थी।
जी। हम्म।
उस टीम को लेकर आगे बढ़ना, वेस्ट इंडीज़ जो उस समय की सबसे घातक टीमों में से एक मानी जाती, सबसे दुनिया की बेहतरीन टीम एक थी, टीमों में से एक थी, उस टीम को हराकर वर्ल्ड कप हासिल करना, लॉर्ड्स के मैदान पर वो ट्रॉफी उठाना, ये कोई सपने से कम होने वाली बात नहीं थी। उसके बाद लगातार टीम अ, भारत में क्रिकेट को लेकर जुनून बढ़ा, वहाँ से तमाम ऐसे बड़े नाम सामने आते हैं जो उस जर्नी के बाद अ, अपना क्रिकेट जीवन शुरुआत करते हैं और अ, बड़े-बड़े महान क्रिकेटर बनते हैं।
जी। एक आदर्श स्थापित किया कपिल देव ने, और वो कपिल देव युवराज के लिए बोल रहे हैं कि वो युवराज को अहम मुकाम, यानी कहीं ना कहीं उनके दिल में भी ये बात जरूर है कि बेहतर विदाई नहीं मिल पाई है कप, उनको, युवराज को।
जी, बिल्कुल। जी। देखिए, बिल्कुल। देखिए 83 की हाँ, ज़ाहिर बात है 83 से मैं वहीं पे आ रहा हूँ कि 83 में वो वो प्लेयर खेले जो शायद अ, ब उनका नाम भी नहीं था।
जी।
ऐसे-ऐसे नाम उन्होंने तैयार किए, ऐसे प्लेयर्स को तैयार किया और ऐसे-ऐसे खिलाड़ियों को उन्होंने बड़ा महान बनाया कि अ, उनको समझ है क्रिकेट की, उनको जानकारी है क्रिकेट की, किस प्लेयर पर दाँव लगाना है, किसको किस तरह से यूज़ करना है, कहाँ पर गेंदबाज़ी क- के लिए हमें अ, ब- जो ब- गेंदबाज़ चाहिए वो हमें यूज़ करना है। तो ये एक कमाल की अ, उनकी एक एक सोच होती थी, उसी को लेकर वो कह रहे हैं कि जितनी बेहतरीन क्रिकेट yuvraj singh ने खेली है, उसको देखते हुए अगर वो टीम अपनी बनाते हैं, यानी कि एक ड्रीम टीम होती है, अगर वो उसको तैयार करते हैं तो उसमें वो युवराज को छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि yuvraj singh एक ऐसा नाम है जिसने दो वर्ल्ड कप, यानी कि अगर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2007 की बात करें और वनडे वर्ल्ड कप अगर 2011 की बात करें, दोनों में man of the tournament yuvraj singh थे और चैंपियंस ट्रॉफी में तमाम तरह की ट्रॉफी, क्या-क्या ट्रॉफी उनके नाम नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये ज़रा देखिए, वो उसी को लेकर कह रहे हैं इतनी महान उपलब्धियां उनके नाम है, लेकिन जाना उनका शायद, शायद उतना बेहतर नहीं हुआ जिसकी हम कल्पना या जितनी जिसकी हम बात कर सकते हैं।
जी।
तो जाहिर बात है ये कि कपिल देव जैसे अगर प्लेयर ने कहा है ये बात, तो मेरे ख्याल में बिल्कुल सटीक बात कही है।
चलिए, तो कपिल देव ने जिस तरीके के ये बयान दिए हैं उसके बाद से फैंस में काफ़ी खुशी देखने को मिल रही है। अमन, युवराज के जो फैंस हैं काफ़ी फ्रेंड्स फ्लोविंग है और उनका बस यही मानना है कि चलिए किसी ने तो कुछ सोचा।
जी। देखिए नहीं, देखिए बिल्कुल सब तरफ से उनको तारीफ़ें मिल रही हैं। शोएब अख्तर ने भी उनके लिए कहा है, पाकिस्तानी धुआंधार गेंदबाज हुआ करते थे कि आपका जाना वाकई, अ, दुख की बात है, लेकिन युवराज ने भी रिप्लाई किया है कि आपके खौफ में मैं रहा करता था, आप बहुत तेज़ गेंदबाजी किया करते थे। तो देख सब कहीं ना कहीं क्रिकेटर हैं, एक दूसरे का रिस्पेक्ट करते हैं और ये होना भी ज़रूरी है।
हम्म।
सचिन तेंदुलकर ने कितनी बड़ी बात कही है उनके लिए, रोहित शर्मा ने खुद, अ, बड़ा ट्वीट उनके लिए किया है।
जी।
तमाम लोग आ ही रहे हैं और बात कर ही रहे हैं। बॉलीवुड सेलिब्रिटी भी कहीं ना कहीं उनके जाने का दुख, अ, जता रहे हैं।
हम्म।
तो जाहिर बात है युवराज एक बहुत ही प्रतिभावान खिलाड़ी तो थे ही थे, साथ में वो जिस तरह से, अ, ब-, जोड़े रखते थे लोगों को, जिस तरह से उनके अंदर एक, अ, ब-, जो क्रिकेट मैदान में उतरते हुए छक्के लगाने का उनका जो अंदाज था वो दर्शकों में खासा उत्साह पैदा करता था। और यही चीज़ थी, लंबी लंबी पारियां उन्होंने खेली, 150 रन तक की पारी उन्होंने खेली है, यानी कि छोटे छोटे स्कोर नहीं बनाए, 14-15 स्कोर, व-, वनडे शतक भी उनके नाम है।
हम्म। जी।
तो तमाम रिकॉर्ड्स दर्ज हैं, लेकिन हाँ जिस तरह से उनकी विदाई हुई है वो शायद <coughs> उनके फैंस के साथ में बहुत सारे क्रिकेटरों को भी नागवार गुजर रही है कि क्या इससे बेहतर विदाई और हो सकती थी।
बिल्कुल। हम्म। चलिए, और हम बात ये भी कर रहे थे, पिछले दिनों हमने बात भी की थी कि क्या आज जिस तरीके से team india बिखरती हुई नजर आ रही है, आज उसको समेट लेते युवराज होते तो?
अ, देखिए बिल्कुल अ, शिखर धवन की बात आप शायद कर रहे हैं कि जिस तरह से अ, बाहर हुए हैं वो और क्या ऋषभ पंत की जगह yuvraj singh जा सकते थे, क्या उनको चुना जा सकता था? तो देखिए बिल्कुल एक कयासों का दौर है, दर्शक तो यही हमारे मांग करते हैं कि नहीं युवराज को बैक लेके आओ, युवराज को वापस लेके आओ। और मुझे न, अ, 1992 का एक दौर भी याद आता है जब अ, इमरान खान संन्यास ले चुके थे, उनको दोबारा मनाया गया कि भाई आप आइए, टीम की कमान संभालिए, और वो इमरान खान वापस आते हैं जिसमें पाकिस्तान के प्रधान पीएम हैं, वो वापस आते हैं और 92 में पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जिताते हैं।
जी।
तो यानी कि ये कोई तयशुदा बात नहीं कि संन्यास ले लिया है तो दोबारा खेल नहीं सकते, लेकिन वो स्थिति तो कम से कम पैदा हो, वो स्थिति तो कम से कम बने।
जी।
डिविलियर्स ने खुद अभी कुछ दिनों पहले जो साउथ अफ्रीका के बहुत ही काबिल बैट्समैन और काबिल फील्डर हैं वो संन्यास ले चुके हैं, और लेकिन जिस तरह से साउथ अफ्रीका लगातार मैच हार रही है, मुकाबले हार रही है, उन्होंने भी इच्छा जाहिर की है कि भाई मैं अगर आप चाहते हैं तो मैं अपना संन्यास तोड़ सकता हूँ।
जी।
तो यानी कि चीज़ें होती हैं, अगर आप, आप कहते हैं, अगर आप बोलते हैं तो yuvraj singh जैसे प्लेयर वापस आ सकते हैं। ऐसा बात नहीं है कि वो हमेशा के लिए क्रिकेट से दूर हो गए, लेकिन जो स्थिति है उसके हिसाब से उनका आना मुश्किल है, उनका आना नामुमकिन है, क्योंकि कहीं भी वो उनके बारे में बात नहीं हो रही है और फॉर्म भी वो बहुत अच्छा नहीं रहा इस बीच उनका, लेकिन ज़्यादा मौके मिले भी नहीं, ये भी हम कह सकते हैं। तो मेरे ख्याल में जो कपिल देव ने बात कही उनके रिकॉर्ड्स को देखते हुए कही, वनडे में बहुत बेहतरीन उनके, अ, शतकीय पारियाँ हैं, बहुत बेहतरीन उनके, अ, जितने भी टूर्नामेंट में उन्होंने हिस्सा लिया, बहुत ही शानदार उनकी इनिंग्स रही हैं।
जी।
तो जाहिर बात है कि कोई भी कप्तान चाहेगा कि yuvraj singh उनकी टीम में होने चाहिए।
और एक अजीब सी ऊर्जा होती है उनके अंदर, भले ही शारीरिक थकान कितनी भी हो, लेकिन आत्मविश्वास उनका हमेशा बढ़ा हुआ रहता है।
जी। <coughs>
आत्मविश्वास से लबरेज हमेशा युवराज नजर आए हैं।
देखिए, मुझे 2007 का अ, जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप मुझे याद आता है और मैंने जितना देखा था उसमें महेंद्र सिंह धोनी थे, उसमें अ, ब- युवराज थे, उसमें गौतम गंभीर थे, उसमें श्रीशांत थे, उसमें आरपी सिंह थे, उसमें अ, इरफान थे, यानी कि सब यंग प्लेयर थे। कोई भी राहुल द्रविड़ वहाँ पर नहीं था, लक्ष्मण वहाँ पर नहीं थे, सचिन वहाँ पर नहीं थे, गांगुली वहाँ पर नहीं थे।
हम्म।
उस टीम को भी बनाकर महेंद्र सिंह धोनी ने, खासकर युवराज ने, और एक टीम बनाकर जिस तरह से उन्होंने वो टूर्नामेंट जीता, तो वो मिसाल है अपने आप में कि उन्होंने पूरे देश को फख्र करने का मौका दिया।
जी।
और टूर्नामेंट के फाइनल में कौन सामने था?
हम्म।
पाकिस्तान। तो ये ज़रूरी है कि जब आप इस तरह का प्रदर्शन करते हो तो लोग ज़रूर आपको चाहते हैं कि आप उनकी टीम में आए, तो वही इच्छा कपिल देव ने भी जाहिर की है।
चलिए, तो कपिल देव ने बेहतर इच्छा जाहिर की है और देखने वाली बात होगी कि yuvraj singh क्या उनका, उनकी जो इच्छा है, उनकी जो मनोकामना है पूरी कर पाते हैं, क्योंकि युवराज को सब कोई देखना चाहता है एक बार फिर से मैदान में। तो चलिए देखते हैं कि yuvraj singh क्या इन लोगों की उम्मीदें हैं वहां तक पहुंच पाते हैं, क्योंकि युवराज को तो तमाम लोग चाहते हैं और सभी बहुत सारी शुभकामनाएं दे रहे हैं और इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हमें दीजिए इजाजत। हमारे सहयोगी हमारे साथ बने थे, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और देखते रहिए next9sports, हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, ताज़ा तरीन खबरों के लिए लगातार बेल आइकन दबाइए। नमस्कार।